आप सभी लोगों ने बंधक मजदूर या फिर बंधुआ मजदूर के बारे में सुना होगा, जिसे आप लोग अनुबंध मजदूर भी कह देते हैं। आप समझ सकते हैं कि इतने नियम कानून होने के बाद भी आज भी ये प्रथा मौजूद है। हम लोगों ने इतिहास में जरूर पढ़ा था कि इस तरह की बंधुआ मजदूरी हुआ करती थी, इस तरह की प्रथा आज अंग्रेजों के समय बहुत बड़ी संख्या में एक तरह से बहुत बड़ी तरह से मौजूद थी। लेकिन आज आप लोग 21वीं सदी में जा रहे हैं, फिर भी इस तरह की प्रथाएं देखी जा रही है। इतने नियम कानून होने के बावजूद भी आप समझिए इस तरह की प्रथा हमारे समाज में अभी भी विद्यमान है। तो आप समझ सकते हैं आज़ादी के पहले क्या स्थिति रही होगी इन लोगों की। आप जानते हैं कि हमारे संविधान के भाग 3 में अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक आपके मौलिक अधिकार दिए गए हैं। आप समझिए महिलाओं को एक तरह से ऊपर उठाने के लिए ही ये अधिकार, फिर चाहे आपके समझिए एस टी एस सी या दबे कुचले लोग हुआ करते थे, मेन धारा से छूटे हुए जो लोग थे उन्हें मेन स्ट्रीम में लाने के लिए इस तरह के आपके अधिकार शामिल किए गए। फिर भी आप समझिए कि इनकी ये अधिकार हर किसी को नहीं मिल पा रहे हैं। अभी आप लोगों ने देखा होगा कि ये मध्य प्रदेश में इस तरह की प्रथा देखने को मिली है। तो पहले हम लोग मध्य प्रदेश के बारे में बात कर लेते हैं कि आखिर मध्य प्रदेश आपका कहाँ है और इसके बारे में एक सामान्य जानकारी दे देते हैं। और वैसे तो मध्य प्रदेश का पूरा सामान्य ज्ञान हम लोगों ने कवर किया हुआ है, तो आप लोग प्लेलिस्ट सूची में जाइए, वहाँ से आप लोग देखते रहिए। पूरा MPPSC को ध्यान में रखते हुए कवर किया गया है, ठीक है। और आप जानते होंगे कि मध्य प्रदेश आपका, जिसे आप लोग हृदय प्रदेश कहते हैं, नदियों का मायका भी कह देते हैं, टाइगर प्रदेश भी कहते हैं, सोया भी, सोया प्रदेश भी कह देते हैं। देखिए ये है मध्य प्रदेश, इसकी राजधानी है भोपाल। अगर इससे लगे हुए राज्यों की बात करें तो गुजरात से भी इसकी सीमा लगती है, राजस्थान से भी लगती है, उत्तर प्रदेश से भी लगती है, छत्तीसगढ़ से भी लगती है और महाराष्ट्र से भी लगती है। पहले छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था, ठीक है, लेकिन सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ नया राज्य बनाया गया था। अगर इसकी स्थापना की बात करें तो मध्य प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। अगर यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें हम लोग तो 230 देखने को मिलेगी आपको, लोकसभा सीट 29 देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीट 11 देखने को मिलेगी, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस कभी-कभी पूछ लेता है आपका। और याद रखिए वैसे बंधुआ मजदूरी टॉपिक आपका प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है और लिखित परीक्षा यानी कि मुख्य परीक्षा में भी पूछा जा सकता है, फिर चाहे आपका MPPSC हो या फिर आपका कोई भी स्टेट PCS हो या सिविल सर्विस हो, ठीक है, याद रखिए। हाल ही में मध्य प्रदेश के गुना जिले जिला प्रशासन द्वारा 15 कितने आपको देखने को मिलेंगे कि ये 15 पंद्रह मजदूर बंधुआ मजदूरों को रिहा कराया गया है। मध्य प्रदेश का जो गुला, गुना जिला है, यहाँ क्या था कि पंद्रह बंधुआ मजदूर थे, इन्हें रिहा करवा दिया गया है। इन मजदूरों के साथ उनके नियोक्ता या मालिक द्वारा अमानवीय व्यवहार किए जाने और उन्हें यातनाएँ देने की शिकायत मिल रही है। बंधुआ मजदूरी की बात करें तो एक तरह से आप साधारण शब्दों में इसकी परिभाषा समझिए। जैसे आप समझिए किसी का आपको ऋण देना है, यानी कि किसी से आपने उधार पैसे लिए हैं, तो या क्या कर सकते हैं आप लोग कि उसके बदले आप लोग उसे उसका श्रम करते हैं, उसके लिए सेवाएँ देते हैं, या कोई अनुबंध हो जाए आप दोनों के बीच। जैसे आपके पिताजी हैं और आपके बारे में इस तरह की कोई अनुबंध कर लें कि हमारे बेटे को इस तरह रख लीजिए आप लोग, तभी से आप लोग अनुबंध मजदूर भी कह देते हैं या फिर बंधुआ मजदूरी भी कह देते हैं। यह एक ऐसी प्रथा है जिसमें नियोक्ता द्वारा श्रमिकों को उच्च ब्याज दर पर ऋण दिया जाता है और तथा श्रमिक द्वारा लिए गए कर्ज का भुगतान करने हेतु उससे कम मजदूरी पर कार्य कराया जाता है। इस तरह की प्रथा आप समझिए आज़ादी से पहले बहुत बड़ी तरह से प्रभावित मतलब व्याप्त थी। समाज में हर जगह आपको इस तरह की प्रथा देखने को मिल जाती थी, लेकिन आज़ादी के बाद काफ़ी हद तक इस पर कंट्रोल किया गया, लेकिन फिर भी अभी तक हम लोगों ने पूरी तरह से इस पर कंट्रोल नहीं कर पाए। भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा बंधुआ मजदूरी को पिछलित बाजार मजदूरी और न्यूनतम कानूनी मजदूरी से कम दर पर मजदूरी का भुगतान करने के रूप में परिभाषित किया गया है। आप लोग ही समझिए, जैसे मैंने आप लोगों से पैसे लिए हैं और उधार ले लिए हैं दस हज़ार रुपये, आप समझिए, और आप तो सबसे बड़ी बात तो है आप लोग हमसे एक तरह से ब्याज भी ज़्यादा लेते हैं। एक और आपने सुना होगा सेठों के बारे में, आप लोगों ने सुना होगा गांव में सेठ से जब आपने देखा होगा कोई ब्याज लेता है तो उसका ब्याज दर भी बहुत ऊंची दर पे होती है, और जब अब वो नहीं चुका पाता है तो उस एक तरह से उसे अपने यहाँ बंधुआ मजदूरी पर रख लिया जाता है। तो ये एक तरह से यही है आपकी बंधुआ मजदूरी। ऐतिहासिक रूप से बंधुआ मजदूरी ग्रामीण अर्थव्यवस्था से जुड़ी थी, जहां आर्थिक रूप से वंचित समुदाय किसान, जमींदारों के यहाँ कार्य करने के लिए बाध्य हुआ करते थे। और आप लोग इतिहास में जब भी आप लोग इस तरह की घटनाएं पढ़ते होंगे तो सुनते भी होंगे इस तरह की प्रथा के बारे में। असंगठित उद्योगों जैसे ईंट के भट्टे, पत्थर खदान, कोयला खनन, कृषि श्रम, घरेलू नौकर, सर्कस और यौन दास्ता, दास्ता इत्यादि में ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में बंधुआ मजदूरी विद्यमान है। अभी भी आप लोगों को देखने को मिल रही है। आप समझ सकते हैं कि इतिहास से पहले क्या स्थिति रही होगी। इतिहास से पहले तो आप समझिए कि आज़ादी से पहले, माफ़ करिए इतिहास बोल रहा हूँ, आज़ादी से पहले तो हमारे पास इस तरह इस तरह के कोई नियम कानून भी नहीं हुआ करते थे। हम लोग गुलाम हुआ करते थे अंग्रेजों के, या फिर समझिए आप लोग राजाओं के गुलाम हुआ करते थे। हम लोग किसी न्यायालय में भी नहीं जा सकते थे, अगर हमारे अधिकारों का कोई हनन करता था तो हम लोग चुपचाप बैठे रहते थे। आज तो आप जानते हैं कि आर्टिकल बत्तीस के तहत आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं अगर आपके अधिकारों का कोई हनन कर रहा है। आर्टिकल 226 यानी कि अनुच्छेद 226 के तहत आप लोग हाई कोर्ट जा सकते हैं अगर आपके अधिकारों का कोई हनन करता है।
समझ रहे हैं आप लोग? तो उस समय की इस तरह की व्यवस्था नहीं थी। अगर अंतर्राष्ट्रीय दायित्व की बात करें तो वो भारत मजदूर श्रम, मानव तस्करी और बाल श्रम को समाप्त करने के सतत विकास लक्ष्य लक्ष्य ए आठ दशमलव सात के तहत वर्ष 2030 तक आधुनिक दासता को समाप्त करने के लिए प्रतिबद्ध है। भारत द्वारा abolition of forced labour convention उन्नीस सौ सत्तावन नंबर 105 की पुष्टि भी की गई है। भारत ग्लोबल स्लेवरी इंडेक्स में अपनी रैंकिंग वर्ष 2018 में एक सौ सड़सठ देशों में तिरपनवा स्थान रहा है। आप समझ सकते हैं कोई अच्छा स्थान हमारा नहीं है, तिरपनवा है, ठीक है। मैं सुधार करने हेतु प्रतिबद्ध भी है। और अगर हम लोग संवैधानिक प्रावधानों की बात करें कि इसे हटाने के लिए संविधान में कहाँ व्यवस्था की गई है, तो अनुच्छेद 21 यानी कि आपके मौलिक अधिकारों की बात की जा रही है। तो इसमें आपने देखा होगा जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है ये। अनुच्छेद 23 में आप लोगों ने डायरेक्ट देखा होगा जबरन श्रम पर प्रतिबंध लगाता है। अनुच्छेद 24 में भी आप लोगों ने देखा होगा कि कारखाना आदि में बच्चों के रोजगार 14 वर्ष से कम आयु को प्रतिबंधित करता है। एक बात और आपको बोलूं, अगर आप लोग आंसर राइटिंग कहीं कर रहे हैं तो इन अनुच्छेदों अनुच्छेदों जो भी आर्टिकल है आपके, इनका उपयोग किया करिएगा, उसे उस आंसर में लिखा करिएगा इन्हें। इससे क्या होता है कि काफ़ी प्रभावी आंसर हो जाता है आपका। अनुच्छेद उनतालीस क्या कह रहा है, इसे भी देख लीजिए। अनुच्छेद उनतालीस श्रम, श्रमिक पुरुषों और महिलाओं के स्वास्थ्य और सुरक्षा के उद्देश्य से राज्य को निर्देश देता है कि राज्य इस बात को सुनिश्चित करे कि बच्चों की मासूम उम्र के साथ किसी भी प्रकार का दुर्व्यवहार न किया जाए और ना और नागरिकों को उनकी आर्थिक आवश्यकता की पूर्ति के लिए आयु या क्षमता के विरुद्ध जाकर कार्य करने की को मजबूर नहीं किया जाए। ये अनुच्छेद आपका उनतालीस कहता है, नीति निर्देशक सिद्धांत की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर संबंधित विधान की बात करें, कुछ नियम भी हैं, इन नियम को भी या, याद रखिए, इनसे भी आपके डायरेक्ट क्या होंगे कि प्रीलिम्स में क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो एक तो आपका है बंधुआ श्रम प्रणाली उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर। यह अधिनियम संपूर्ण देश में लागू है, जिसे संबंधित राज्य सरकारों द्वारा लागू किया गया है और यह जिला स्तर पर सतर्कता समितियों के रूप में एक संस्थागत तंत्र का प्रावधान भी करता है। इस अधिनियम के प्रावधानों को ठीक से लागू करने हेतु सतर्कता समितियां जिला मजिस्ट्रेट को सलाह देती हैं। आप समझ सकते हैं इतना सब कुछ होने के बाद भी कैसे हमारे समाज में अभी भी इस तरह की प्रथा मौजूद रह सकती है। कहीं नहीं कहीं ना कहीं आप समझ सकते हैं कि नियम कानून की अवहेलना की गई है, अनदेखी की गई है। राज्य सरकारें संघ राज्य क्षेत्र इस अधिनियम के तहत अपराधों की सुनवाई हेतु कार्यकारी मजिस्ट्रेट को प्रथम श्रेणी या फिर द्वितीय श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट की शक्तियां प्रदान कर सकता है। यह तो आपका है बंधुआ श्रम प्रणाली उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, ये सभी बातें कहता है। एक आप लोग और सुनते होंगे, क्या सुनते होंगे? बंधुआ मजदूर मजदूरों के पुनर्वास हेतु केंद्रीय क्षेत्रीय यो, क्षेत्र योजना 2016, इसके तहत बंधुआ मजदूरी से बचाए गए लोगों को उनकी आजीविका के लिए गैर वित्तीय सहायता के साथ तीन लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। कि इससे क्या होगा कि आप समझिए किसी के यहाँ कोई बंधुआ मजदूरी से काम कर रहा है, वहाँ से उसे मुक्त किया जाए और उसे इस तरह की कोई सहायता की जाए जिससे वो अपना काम धंधा कर सके, ठीक है, और एक तरह से वहाँ से उनकी चंगुल से बच सके। अगर हम बात करें बंधुआ मजदूरी के कारण आखिर क्या है, तो श्रमिकों और नियोक्ताओं के मध्य जागरूकता का अभाव आज भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। कई दुकानों में दो से चार हजार रुपये में भी लोग काम करने के लिए तैयार हैं। इससे एक तो आपको मालूम चलता है कितनी बड़ी मात्रा में बेरोजगारी हमारे यहाँ व्याप्त है, समझ रहे हैं आप लोग। और एक तरह से अभी आपने देखा होगा कि जो भी श्रमिक नियोग श्रम मजदूर जो भी अधिनियम थे उसमें एक तरह से सुधार किया जा रहा था, उसमें काम के घंटों को बढ़ाया जा रहा था, तब भी समझिए आप लोग कि कई तरह की आवाज़ें उठाई गई थी। आपने गांव में भी देखा होगा कि आपको आराम से बहुत सस्ती दर पर एक तरह से श्रम मिल जाएंगे, क्योंकि उन्हें मालूम ही नहीं है। और याद रखिए मिनिमम जो भी आपकी मजदूरी श्रम जो भी उसकी रखी गई है, रेट रखा गया है, जो भी कीमत रखी गई है, वो कहीं मिल नहीं रही है। समझ सकते हैं आप लोग। सजा की दर कम होना, एक तरह से आप समझिए कि अगर इस तरह का कोई रखता है और पकड़ा जाता है तो उसमें क्या है, सजा का प्रावधान भी कम रखा गया है। बंधुआ मजदूरी के प्रति सामाजिक पूर्वाग्रह, सामाजिक पूर्वाग्रह का कहने का मतलब है कि पहले से, बहुत पहले से हमारे यहाँ व्याप्त है। बंधुआ श्रमिकों के मध्य प्रवासी प्रकृति और बंधुआ श्रम प्रणाली उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर का कमजोर कार्यान्वयन, यानी कि इस तरह का नियम पूरी तरह से अच्छे से लागू नहीं हो पाता। जबरन श्रम हेतु उचित सजा, आईपीसी गैरकानूनी अनिवार्य श्रम की धारा तीन सौ चौहत्तर के प्रावधानों का अभाव, राष्ट्रीय और क्षेत्रीय स्तर पर सरकारों के मध्य उचित समन्वय का अभाव भी देखने को मिलेगा, और यही कारण है आपके बंधुआ मजदूरी होने के। समझ रहे हैं आप लोग। आगे आप देख सकते हैं कि बंधुआ मजदूरी को समाप्त करने के लिए आवश्यक उपाय की अगर हम बात करें कि आखिर इसे, इस प्रथा को हम लोग किस तरह से खत्म कर सकते हैं। बंधुआ मजदूरी की सूचना देने और उनकी पहचान करने के लिए जनता को जानकारी प्रदान करने के उद्देश्य से राष्ट्रीय अभियान का आयोजन किया जाना चाहिए और महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा आंशिक रूप से समर्पित राष्ट्रीय बाल हॉटलाइन को लोकप्रिय बनाया जाना। तस्करी पीड़ितों हेतु एक राष्ट्रीय हेल्पलाइन मौजूद है जो ऑपरेशन रेड अलर्ट के तहत संचालित भी है। और एक तरह से आप समझिए कि हमें जागरूकता बढ़ाने होगी। ये तो अच्छी बात है कि जैसे तैसे मालूम चल गया है एमपी का, लेकिन आप समझ सकते हैं कई क्षेत्रों में इस तरह की बंधुआ मजदूरी, इस तरह की जो भी प्रथाएं हैं अभी भी मौजूद हैं। बस ये नहीं है, ये है कि सामने नहीं आ पा रही हैं वो, ठीक है। तो इसमें हम लोगों को क्या करना होगा कि एक तरह से हमें जागरूकता कोई अभियान चलाना चाहिए, ठीक है। आगे क्या कह रहा है, बचाए गए पीड़ितों को फिर से बंधुआ मजदूरी में शामिल होने से रोकने के लिए उनका उचित पुनर्वास करना चाहिए। एक तरह से आप समझिए कि हम लोगों ने वहां से उन्हें निकाल तो लिया, लेकिन कोई नीति तो होना चाहिए उन्हें आगे बढ़ाने में, वरना आपने कहीं छोड़ दिया फिर से वही हो जाएगा हाल, ठीक है। उत्पादक और आय उत्पन्न करने वाली योजनाओं को पहले से ही तैयार किया जाना चाहिए, अन्यथा वे अपनी रिहाई के बाद फिर से बंधुआ श्रम प्रणाली में फंस जाएंगे। उनके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा तो वो तो फंसेंगे ही, आप समझ सकते हैं। उन्हें कोई दूसरा विकल्प आप लोगों को उपलब्ध कराना होगा, ठीक है। तो यही कहानी है आपकी बंधुआ मजदूरी, जिसे आप लोग अनुबंध मजदूरी भी कह देते हैं या फिर बंधक मजदूरी कह देते हैं। अनुबंध का आप लोग सीधा सा मतलब समझ रहे हैं, इसके सभी शब्दों की परिभाषा उसी शब्द में छुपी रहती है। अनुबंध खेती का, खेती भी तो सुनते रहते हैं आप लोग। अभी एमपी की न्यूज आप लोग सुन रहे होंगे कि अनुबंध खेती करवाई गई थी, वो कंपनी पैसा लेकर भाग गई, उन किसानों को धोखा दे गई। इसीलिए आपने देखा है कि इसी अनुबंध मजदूरी भी एक मुद्दा है जो किसान आंदोलन कर रहे हैं, वो कह रहे हैं इस तरह की खेती नहीं होनी चाहिए। इसके कई फायदे भी हैं, अगर अच्छी तरह से अनुबंध खेती अगर होती है तो फायदे भी हैं लेकिन नुकसान भी हैं। वही हाल है कि मोबाइल के एक फ़ायदे भी हैं और नुकसान भी हैं। अब आप किस तरह से इसका उपयोग करते हैं मोबाइल का, आपके हाथ में रहता है। तो इस तरह की टॉपिक अगर देखिए आप लोग सभी पूरी तरह से जानकारी इकट्ठा रखा करिएगा, क्योंकि क्वेश्चंस इस तरह के बन सकते हैं, ठीक है। प्रीलिम्स में भी बन सकते हैं, वनडे एग्जाम में भी आ सकते हैं और आपकी मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चंस बन सकते हैं। और वैसे मैं कहता हूं कि अगर आप तैयारी नहीं कर रहे हैं, अगर भारत में रह रहे हैं, इस समाज में रह रहे हैं, तभी इस तरह के टॉपिक के बारे में आपको सामान्य जानकारी होनी चाहिए, ठीक है।